Hello students, class 11th accountancy unit third accounting equation हमने स्टार्ट किया था, जिसके प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर रहे थे। तो हम सबसे पहले एग्जाम्पल से चलें, डी के गोयल के बुक से हम आपको इसके बाद बताएंगे। पहले हम एस बी पी डी पब्लिकेशन के एस के सिंह जो राइटर है आपका, उससे हम चल रहे हैं। और इसमें हम आपको एग्जाम्पल नंबर 5 लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था। आज हम स्टार्ट करेंगे एग्जाम्पल नंबर 6 से। एग्जाम्पल नंबर 6 से आज हम स्टार्ट करेंगे। पहले एग्जाम्पल समझेंगे, फिर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप खुद भी बना लोगे, लेकिन हम यहाँ पर वन बाय वन करके सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे विद कंसेप्ट। चलो, ये फॉर्मेट है आपका, यहाँ पे हम ट्रांजैक्शन लिखेंगे। ये आपका एसेट जो है हमेशा और हमेशा बराबर होता है लायबिलिटीज़ प्लस कैपिटल या कैपिटल प्लस लायबिलिटीज़ के हमेशा बराबर होता है एसेट। ये सारा कंसेप्ट मैंने आपको समझा दिया है। चलो आप देखते हैं कि एग्जाम्पल नंबर 6 जो है वो क्या कहता है। एक्सपेंसेस, यहाँ पर सारा ट्रांजैक्शन दिया हुआ है, कहता है express the following transactions of X Y Z limited. तो यहाँ पर एक्स वाई जेड लिमिटेड जो है इसका ट्रांजैक्शन दिया हुआ है नीचे में in the form of ACCOUNTING EQUATION, और ये ट्रांजैक्शन को आपको, अ, लिखना है, रिकॉर्ड करना है, और ACCOUNTING EQUATION पे इस ट्रांजैक्शन को आपको लेकर के आना है। Asset is equal to liabilities plus capital, इस ACCOUNTING EQUATION पे सारे ट्रांजैक्शन को हमको लेकर के आना है, रिकॉर्ड करना है। चलो कैसे होगा, यहाँ पर, यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है A, issue of share capital. सबसे पहला जो है आपका issue of share capital rupees 1 lakh rupees, 1 lakh रुपए का शेयर कैपिटल यहाँ पर इशू किया गया है। अब ये सोल प्रोप्राइटरशिप की बात नहीं कर रहा है, ये पार्टनरशिप की भी बात नहीं कर रहा है, ये बात कर रहा है कंपनी की। ठीक है, थोड़ा सा आगे लेवल से बात कर दिया है ये। देखिए सबसे छोटे लेवल का जो बिजनेस होता है, पहले तो इस बात को समझाना पड़ेगा तभी तो आप रिकॉर्ड करोगे ना। सबसे पहले जो सबसे छोटा बिजनेस होता है वो सोल प्रोप्राइटरशिप का बिजनेस होता है, जिसमें एक सिंगल ओनर होता है, और इसमें जो भी प्रॉफिट होगा बिजनेस में, जो भी प्रॉफिट होता है, बेसिकली ये जो भी बिजनेस है वो प्रॉफिट के लिए काम कर रहा है, और जो भी प्रॉफिट होगा इसी सिंगल ओनर को जाएगा, जो भी लॉस होगा इसी को बियर करना पड़ेगा।
तो यहाँ पर सोल प्रोप्राइटरशिप का बिजनेस, इसमें एक सिंगल ऑनर होता है। इससे बड़ा जो बिजनेस होता है वो होता है आपका पार्टनरशिप का। पार्टनरशिप का बिजनेस, इसमें कितने ऑनर होते हैं, मतलब कितने पार्टनर होते हैं, दो से लेकर के पचास ऑनर मतलब पार्टनर इसमें हो सकते हैं। इसमें भी जो बिजनेसमैन पैसा लगाता है, जो भी कैपिटल इन्वेस्ट करता है, अपने पॉकेट से इन्वेस्ट करेगा या फिर किसी से उधार लेगा या फिर बैंक वगैरह से लोन लेकर के अपने बिजनेस को स्टार्ट करता है। पार्टनरशिप में भी, सोल प्रोप्राइटर में भी, पार्टनरशिप में भी। और यह भी बिजनेस जो काम करता है, जो भी बिजनेस है वो प्रॉफिट के लिए ही काम करता है, इसमें बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। बिजनेस लोग कर ही इसलिए रहे हैं क्योंकि प्रॉफिट अर्न कर सके, प्रॉफिट हम कमा सकें। और इससे भी बड़ा फॉर्म ऑफ जो बिजनेस होता है ये होता है आपका कंपनी। कंपनी में भी आपका दो टाइप का कंपनी है, एक आपका पब्लिक कंपनी है और एक होता है आपका प्राइवेट कंपनी। फिलहाल हमको बात समझना है, तो पब्लिक के बीच में जो शेयर इशू कर सकता है वो कंपनी होता है आपका public company. Private company public के बीच में शेयर इशू नहीं कर सकती है। खैर, तो ये फंड रेज करता है, पार्टनर अपने पॉकेट से पैसा लगाता है, सोल प्रोप्राइटरशिप भी अपने पॉकेट से पैसा लगाता है। लेकिन कंपनी को जब अपने फंड को रेज करना होता है, यानी अगर पैसे का रिक्वायरमेंट है, तो कंपनी दो चीज़ें इशू करती है, एक है आपका शेयर और दूसरा है आपका डिबेंचर। एक शेयर और एक डिबेंचर। शेयर इशू करने का मतलब हो गया कि जिसको भी आप शेयर, शेयर का मतलब हिस्सा, यानी कंपनी अपने हिस्से को शेयर के फॉर्म में इशू कर रही है। तो शेयर इशू करना कंपनी को पैसे का रिक्वायरमेंट है और शेयर इशू कर रही है। बेसिकली दो टाइप का आपका शेयर होता है, एक होता है आपका इक्विटी शेयर और दूसरा होता है प्रेफरेंस शेयर। हम आपको उलझा नहीं रहे हैं, बस आपको थोड़ा सा बात बता रहे हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो सोल प्रोप्राइटर, मान लो ऑनर का नाम इसमें ए है, तो ए अगर, अगर बिजनेस में अपना कैपिटल इन्वेस्ट करता है तो लिखेंगे cash account debit to capital account, इसको एज कैपिटल अकाउंट भी लिख सकते हैं, ठीक है। एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया तो एक लाख, एक लाख रुपए, इस तरीके से ये हो गया सोल प्रोप्राइटरशिप का। अगर पार्टनरशिप की बात करें तो कैश या बैंक अकाउंट डेबिट, कैश या bank account debit to A's capital account to B's capital account, अगर दो पार्टनर है तो तीन पार्टनर है तो सीज कैपिटल अकाउंट। इस तरीके से ये पैसा, अ, अपने बिजनेस में लगाते हैं। तो मान लो पचास हज़ार रुपया ए ने लगाया और पचास हज़ार रुपया बी ने लगाया एज अ कैपिटल, तो बिजनेस में एक लाख रुपया आ गया, ठीक है।
अपने पॉकेट से पैसा लगाया। लेकिन अगर हम यहाँ पर बात करें, कंपनी शेयर इशू करती है और शेयर इशू करके फंड रेज करती है, तो जो भी शेयर होल्डर बनता है, चाहे इक्विटी शेयर होल्डर चाहे प्रेफरेंस शेयर होल्डर, वो कंपनी का मालिक होता है, ऑनर होता है। और ऑनर के पैसे को क्या कहते हैं बिजनेस में? कैपिटल कहते हैं, ठीक है। तो इसमें आप एंट्री बनाओगे bank account debit to share capital, share capital लिखे हैं। अब इस शेयर में वो हज़ारों शेयर होल्डर हो सकते हैं। अगर हम पब्लिक लिमिटेड कंपनी की बात कर रहे हैं तो सात से लेकर के नो लिमिट, कम से कम सात तो होने ही चाहिए इसके ऑनर, और सात से जाकर के कोई लिमिट नहीं है, हज़ारों शेयर होल्डर हो सकते हैं जो कंपनी के मालिक हो सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम हज़ारों का नाम लिखना शुरू कर दें या लाखों शेयर होल्डर हो सकते हैं, अगर हम उनका नाम लिखना शुरू कर दें तो नाम लिख नहीं पाएंगे। इसीलिए यहाँ पर जो ऑनर का पैसा है उसको हम कैपिटल कहते हैं। और कैपिटल में कौन सा कैपिटल है, तो एज बीस कैपिटल नहीं है, यहाँ शेयर का पैसा कंपनी में लगा हुआ है तो इसको हम शेयर कैपिटल कहेंगे। तो यहाँ पे एंट्री बनेगा bank account debit to share capital. Clear है बात? कुछ नहीं है, पब्लिक ने जो कंपनी का शेयर है वो परचेस किया और परचेस किया तो वो कंपनी के ऑनर बन गए। अगर वो शेयर होल्डर बन गया, शेयर होल्डरशिप दे दिया गया उनको, तो वो कंपनी के ऑनर बन गए। और ऑनर का पैसा क्या कहलाता है? कैपिटल कहलाता है, तो शेयर कैपिटल। अब देखिए यहाँ पर कहा कि इशू ऑफ शेयर कैपिटल एक लाख, एक लाख रुपए का शेयर कैपिटल जो है कंपनी ने इशू किया, तो कंपनी के पास क्या आया होगा? बैंक अकाउंट या cash account debit, bank account ही डेबिट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पर जो <clears throat> company के पास कितना रुपया आया, यहाँ पर कैश जो आया कितना है, यहाँ पे एक लाख रुपया है, ठीक है। तो एक लाख रुपया से यहाँ पे कैश को हम डेबिट करेंगे, लेकिन जनरली जो होता है वो बैंक अकाउंट को ही हम डेबिट करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो है एक लाख का है तो इसको हम अभी फ़िलहाल कैश मान के ही करेंगे, क्योंकि कंपनी में कैश रेज हुआ, कैश फंड रेज हुआ कैश के फॉर्म में, तो अभी हम इसको कैश एक हज़ार, एक लाख रुपया प्लस कर देते हैं। कंपनी के पास एक लाख रुपया आया कंपनी के जो भी बैंक अकाउंट है उसमें। अब देखिए इसको हम थोड़ा सा कम एक्सप्लेन इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे तो बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा। बस इतना समझिए, कंपनी के पास मालिक का पैसा आया है, शेयर होल्डर का पैसा आया है और वो शेयर होल्डर कंपनी के मालिक होते हैं, ऑनर होते हैं। तो उनके कैपिटल को, उनका जो पैसा है उनको हम कैपिटल बोलेंगे। कैपिटल इसलिए बोलेंगे क्योंकि वो कंपनी के मालिक बन जाते हैं, इतना ही समझिए। नहीं तो कंपनी जो शेयर इशू करती है वो उनका एक तरीका होता है शेयर इशू करने का, application, allotment, first and final call, और भी कॉल हो सकते हैं इसमें। तो ये तरीका है, अगर प्रॉपर तरीके की बात करने लगेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत होगा। तो अभी इतना समझिए कि कंपनी यानी कंपनी फॉर्म ऑफ बिजनेस के पास एक लाख रुपए आया और ऑनर का जो है कैपिटल बढ़ गया। देखिए कैपिटल बढ़ गया यहाँ पर कितना, एक लाख रुपए से।
तो जितने भी इक्विटी शेयर अगर कंपनी का परचेस हुआ है, जो भी परचेस किए हैं वो कंपनी के ऑनर बन गए, शेयर होल्डर बन गए, और उनका जो कंपनी में पैसा लगा है वो कैपिटल है, तो एक लाख रुपए कैपिटल प्लस एक लाख रुपए यहाँ पे कैश प्लस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो आउटसाइड लाइबिलिटीज़ है, थोड़ा सा इधर लिखते हैं हम इसको, लाइबिलिटीज़ यहाँ कर देते हैं, ठीक है। ये आपका हो जाएगा आउटसाइड लाइबिलिटीज़ ज़ीरो, ठीक है। तो कंपनी के पास आया एक लाख रुपया कैश और कैपिटल बढ़ गया आपका एक लाख रुपया से। बस यही बात है। जैसे सोल प्रोप्राइटर में हो रहा था, ये अपने पॉकेट से पैसा लगा रहा था तो cash plus capital plus, partnership में भी कैश प्लस कैपिटल प्लस, उसी तरीके से कंपनी में भी कैश प्लस और ऑनर का पैसा कैपिटल प्लस, मतलब शेयर होल्डर का जितना पैसा है लगा हुआ वो कंपनी का मालिक है, इसलिए वो कैपिटल है, इसलिए कैपिटल भी एक लाख से प्लस हुआ। इतना ही समझो अभी, ठीक है। इसको हटाते हैं। कंपनी डिबेंचर भी इशू करती है, यानी कंपनी लोन भी लेती है। थोड़ा देर में अगर क्वेश्चन आता है आगे में तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। क्लास ट्वेल्थ में जो है आपको पढ़ना है कंपनी अकाउंट, तो वहाँ पर हम पूरा डिटेल में सीखेंगे। फिलहाल ACCOUNTING EQUATION के लिए इतना काफ़ी है अभी के लिए। इसके बाद न्यू इक्वेशन बताइए, कितना बिजनेस में पैसा कैश है, एक लाख रुपया, और आउटसाइड लाइबिलिटीज कुछ नहीं है, ज़ीरो। ऑनर ने पैसा लगाया है, ऑनर का पैसा यानी कैपिटल कितना है, एक लाख रुपया। क्लियर है। इसके बाद ट्रांजैक्शन नंबर टू देखते हैं क्या कहता है। Purchase goods on credit, goods purchase किया गया है उधार में क्रेडिट पे। दूसरा नंबर कितने का, साठ हजार रुपये का गुड्स परचेस किया गया है। लिखते हैं B number transaction, purchased goods on credit rupees sixty thousand rupees. साठ हजार का जो है वो बिजनेस ने परचेस किया है गुड्स, यह है बिजनेस और उधार में परचेस किया है, ये सप्लायर है या बोलिए अभी क्रेडिटर है। इसने बिजनेस को गुड्स दिया तो बिजनेस ने गुड्स परचेस किया। कैसे परचेस किया बिजनेस ने गुड्स? परचेज ऑन क्रेडिट, यानी उधार में परचेस किया है। कितने का? साठ हजार रुपये का।
किससे खरीदा? इससे। तो बिजनेस में गुड्स आ गया, ये देखिए गुड्स आया और बिजनेस का गुड्स आया, तो ये अनसोल्ड गुड्स है जिसे हम क्या बोलते हैं? स्टॉक बोलते हैं, स्टॉक। तो बिजनेस का स्टॉक कितने से बढ़ गया? साठ हज़ार रुपये का गुड्स आया ना, तो अभी तो बेचा नहीं है बिजनेस ने इसको, अभी तो गुड्स परचेस किया है, आया है गुड्स। तो उधार में खरीदे, खरीदा बिजनेस, चाहे कैश में खरीदा चाहे क्रेडिट में खरीदा, गुड्स तो इंक्रीज होगा ना, यानी स्टॉक तो बढ़ेगा ना। तो यहाँ पर आप कर दो प्लस स्टॉक। स्टॉक कितने का सामान खरीदा बिजनेस में, कितने का सामान आया? साठ हज़ार रुपये का। तो स्टॉक कितने से बढ़ गया? स्टॉक बढ़ गया सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ से। क्लियर है बात? सिक्सटी थाउजेंड से स्टॉक बढ़ गया। अगर कैश में खरीदता तो एक लाख रुपए कैश था, कैश यहाँ से हम माइनस कर देते साठ हज़ार रुपये, लेकिन कैश में तो परचेस किया ही नहीं गया है। जब कैश में परचेस नहीं किया गया है तो जाहिर सी बात है कि कैश प्लस होगा नहीं, लेकिन स्टॉक तो प्लस होगा, गुड्स तो आ गया है। ठीक है, अब नियर फ्यूचर में बिजनेस को इसे पैसा देना होगा, साठ हज़ार रुपये चुकाना होगा। नियर फ्यूचर में साठ हज़ार रुपये बिजनेस इसको पे करेगा। तो ये लेने के लिए बैठा है, ये लेनदार है, जिसे हम बोलते हैं क्रेडिटर। क्या बोलते हैं? क्रेडिटर। तो यहाँ पर क्रेडिटर जो है वो बिजनेस का आपका एक्सटर्नल यूज़र है, ये बाहर का आदमी है और बिजनेस को साठ हज़ार रुपये चुकाना है। जो भी आउटसाइडर होता है उसको हम कहाँ लिखते हैं? लायबिलिटी साइड में। और यहाँ पर आ गया आपका क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स है, साठ हज़ार रुपये चुकाना है बिजनेस को, बिजनेस के ऊपर एक लायबिलिटी क्रिएट हो गया है, आउटसाइड लायबिलिटीज क्रिएट हो गया है साठ हज़ार रुपये का, इसीलिए क्रेडिटर में हम सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे प्लस कर देंगे, प्लस सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, तो देखिए इज इक्वल टू के इस साइड लेफ्ट हैंड साइड भी आपका सिक्सटी थाउजेंड और उधर भी साठ हज़ार रुपये। तो इस ट्रांजेक्शन का क्या आपका इम्पैक्ट पड़ा ACCOUNTING EQUATION पे? तो स्टॉक प्लस आपका जो है एसेट बढ़ गया, स्टॉक बढ़ गया और क्रेडिटर भी बढ़ गया साठ हज़ार रुपये से, आउटसाइड लायबिलिटीज भी साठ हज़ार से बढ़ गया। इस ट्रांजेक्शन का कैश पे कोई असर नहीं पड़ा और इस ट्रांजेक्शन का कैपिटल पर कोई असर नहीं पड़ा। कैपिटल अब भी जो है वो एक लाख रुपया है, ऑनर का पैसा एक लाख रुपए है। चलो अब क्या न्यू इक्वेशन, अब क्या पोजीशन है बिजनेस का वो हम देखते हैं। न्यू इक्वेशन, कैश जो है वो बिजनेस के पास अभी है एक लाख रुपया, स्टॉक जो है सामान बेचने के लिए अनसोल्ड गुड्स, ये है कॉस्ट पर सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़। बाहर जो अभी खड़ा है क्रेडिटर पैसा लेने के लिए वो है साठ हज़ार रुपये का, और जो ऑनर का पैसा है कैपिटल वो है एक लाख रुपए का। तो देखिए इस साइड में लाइबिलिटीज़ है आपका, यानी क्रेडिटर लाइबिलिटीज़ साठ हज़ार और एक लाख रुपए ऑनर का पैसा। तो इज इक्वल टू के इस साइड में आपका वन लाख सिक्सटी थाउजेंड है, और देखिए इज इक्वल टू के इस साइड भी आपका वन लाख सिक्सटी थाउजेंड है, दोनों को ऐड कर दिए तो एसेट कितना है, कैश और स्टॉक दोनों को जोड़ दीजिएगा तो एक लाख साठ हज़ार रुपये का एसेट भी है और कैपिटल प्लस लाइबिलिटीज़ भी आपका कितना है, एक लाख साठ हज़ार रुपये दोनों को जोड़ने पर है। ठीक है, इसके बाद सी नंबर ट्रांजैक्शन क्या कहता है, issue ten percent debentures to creditors, issued ten percent debentures to creditors. कितने का डिबेंचर है, टेन परसेंट डिबेंचर है और कितना, बीस हज़ार रुपये का डिबेंचर इशू किया गया है। हालांकि कंपनी के फॉर्म में अभी इसको बात नहीं करना चाहिए था, क्योंकि हम जितना भी अकाउंटिंग कर रहे हैं Class 11th में वो सोल प्रोप्राइटरशिप के हिसाब से ही कर रहे हैं, तो ज़्यादा बेहतर होता है। लेकिन बिजनेस स्टडीज़ में तो आपको कंपनी के बारे में पढ़ना है, तो वहाँ भी आप सीखोगे, यहाँ भी आप थोड़ा सा इसका, थोड़ा सा अकाउंटिंग अभी इसके बारे में जान लो। कंपनी जो है एक तो शेयर इशू करता ही है, कंपनी जो है डिबेंचर भी इशू करता है। डिबेंचर इशू करने का मतलब हो गया कंपनी लोन लेता है। अगर पब्लिक के बीच में कंपनी को फंड रेज करना है तो एक शेयर के फॉर्म में कर सकता है, एक डिबेंचर के फॉर्म में कर सकता है, मतलब कंपनी लोन ले सकती है। अगर मान लो कंपनी को एक लाख का ज़रूरत है तो कंपनी एक लाख का लोन भी ले सकती है पब्लिक से, है ना। तो ये डिबेंचर और कुछ नहीं है, डिबेंचर एक काइंड ऑफ सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट दे दिया आपको डिबेंचर जिसने भी खरीदा और बदले में कंपनी को एक लाख रुपए मिल गया लोन के फॉर्म में। इसी लोन को हम टेक्निकली आपका अकाउंटिंग में डिबेंचर बोलते हैं। एक्चुअली में कंपनी लोन ही ले रही है, है ना। और ये लोन सो लोन जो होती है वो पाँच साल दस साल इस टाइप से लॉन्ग पीरियड के लिए लॉन्ग टर्म्स लोन होता है ये सब कंपनी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर एक लाख का कंपनी ने लोन लिया डिबेंचर इशू करके। अब कह रहा है यहाँ पर क्या कि कंपनी जो है ना वो इस क्रेडिटर को, इस क्रेडिटर को साठ हज़ार रुपये पेमेंट करना है। कितना पेमेंट करना है, साठ हज़ार रुपये पेमेंट करना है। लेकिन कंपनी अभी जो है इसको कैश नहीं दे रही है, लेकिन पेमेंट कर रही है। पेमेंट कर रही है, कितना दे रही है, डिबेंचर दे रही है, टेन परसेंट डिबेंचर। देखिएगा टेन परसेंट डिबेंचर, ये जो टेन परसेंट है ये डिबेंचर का रेट ऑफ इंटरेस्ट है। इस क्रेडिटर को कंपनी ने यानी बिजनेस ने कहा कि तुमको साठ हज़ार रुपये देंगे हम, लेकिन एक काम करो कि क्या तुम बीस हज़ार का डिबेंचर ले सकते हो। तो ये एक्सेप्ट कर लिया, बोला ठीक है। इसीलिए तो ये ट्रांजेक्शन भी दिया गया है कि issued ten percent debenture to creditors. Creditors को बोला कि साठ हज़ार रुपये पेमेंट करना है, कंपनी ने, बिजनेस ने क्रेडिटर से कहा कि साठ हज़ार रुपये हम तुमको, तुमको देना है, लेकिन अभी हम तुमको बीस हज़ार रुपये का कैश नहीं दे रहे हैं, बल्कि तुमको डिबेंचर देंगे, क्या तुम लेना पसंद करोगे? तो बोला कि ठीक है, आप हमको पेमेंट कर दीजिए। तो यहाँ पर हम इसको बीस हज़ार रुपये का, रुपये का नहीं, बीस हज़ार पेमेंट कर दिए डिबेंचर के फॉर्म में, और इसको हम एक सर्टिफिकेट हाथ में पकड़ा दिए बीस हज़ार का। और ये जैसे ही हम इसको बीस हज़ार रुपये दिए तो देखिए डिबेंचर हम इशू कर दिए बीस हज़ार का, तो एक तरह से कंपनी ने बीस हज़ार रुपये का लोन ले लिया, ठीक है, बीस हज़ार का लोन ले लिया यहाँ पर। तो यहाँ पर लोन जो है वो कंपनी के लिए क्या है, लाइबिलिटी है, आउटसाइड लाइबिलिटी है, इसीलिए यहाँ पर हम प्लस कर देंगे डिबेंचर। हम डिबेंचर को डी ई बी लिख रहे हैं क्योंकि जगह थोड़ा सा कम है, इसलिए डी ई बी लिख रहे हैं डिबेंचर। यहाँ पे प्लस कर देंगे क्योंकि कंपनी ने लोन ले लिया बीस हज़ार रुपये का। तो बीस हज़ार का पेमेंट भी हो गया सर्टिफिकेट दे करके, और कंपनी ने एक तरह से लोन भी ले लिया बीस हज़ार का, तो बीस हज़ार प्लस भी कर दिया यहाँ पर, ठीक है। अगर बीस हज़ार रुपये अगर कैश में देते हैं तो कैश बीस हज़ार रुपया माइनस करते हैं, क्रेडिटर बीस हज़ार रुपया माइनस करते हैं, लेकिन कैश नहीं दिए हैं, डिबेंचर दिए हैं, इसलिए पेमेंट तो किए हैं तो बीस हज़ार माइनस तो करेंगे, लेकिन खुद ही लोन ले लिए हैं बीस हज़ार का और बोले कि हम तुमको बाद में धीरे धीरे करके दे देंगे, बीस हज़ार का कंपनी ने डिबेंचर के फॉर्म में लोन ले लिया। अच्छा, ये बंदा क्यों एक्सेप्ट किया? ये बंदा एक्सेप्ट किया होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट को देख करके। बहुत अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट कंपनी दे रही है। बोला कि ठीक है, ये डिबेंचर होल्डर क्या बोला कंपनी को, ठीक है बीस हज़ार का आप हमको पेमेंट कर दीजिए, बाकी चालीस हज़ार का आप हमको बाद में करिएगा पेमेंट, बीस हज़ार रुपये दे दीजिए, डिबेंचर हम रख लेते हैं। और इसको फ़ायदा क्या महसूस हुआ होगा, क्योंकि ये डिबेंचर क्यों रखा अपने पास, इसको फ़ायदा ये महसूस हुआ होगा कि टेन परसेंट का रेट है, तो टेन परसेंट के रेट से कंपनी इसको इंटरेस्ट भी देगी, जो कि बहुत अच्छा एक हैंडसम आपका इंटरेस्ट है। तो इसीलिए ये भी बंदा डिबेंचर लेने को मान गया होगा, मान गया होगा क्या, मान गया ये, तभी तो रिकॉर्ड कर रहे हैं हम ना, तो ये मान गया इसीलिए। तो यहाँ पर क्रेडिटर माइनस कर देंगे क्योंकि एक सर्टिफिकेट उसको दिया और बीस हज़ार पेमेंट हो गया, लेकिन उल्टा कंपनी अपने ही ऊपर लोन ले ली, इसलिए बीस हज़ार रुपये यहाँ पे प्लस हो गया। तो इस ट्रांजेक्शन का क्या इफेक्ट पड़ा, <clears throat> क्रेडिटर बीस हज़ार से माइनस और डिबेंचर यानी लोन बीस हज़ार से प्लस, यही इफेक्ट पड़ा। अब देखिएगा इधर, तो इज इक्वल टू ये है यहाँ पर प्लस माइनस कट के जीरो हो जाएगा, फिर भी तो आपका इक्वेशन मैच करेगा ना। तो इस ट्रांजेक्शन का कैश पे कोई असर नहीं पड़ा क्योंकि कैश तो पेमेंट किए ही नहीं, एक सर्टिफिकेट दिए उसको। स्टॉक पे कोई फर्क नहीं पड़ा है ना, और कैपिटल पे कोई फर्क नहीं पड़ा।
जगह तो कम पड़ रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं, हम इसमें इसी में एडजस्ट कर लेंगे किसी तरीके से। अब देखो यहाँ पर, अब नया समीकरण यानी न्यू इक्वेशन क्या बनता है। चलो, जितना समझाना था अभी कंपनी के रिस्पेक्ट में अभी उतना ही समझाएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा समझाने से आप ही को कन्फ्यूज़न हो जाएगा, इसलिए अभी रहने देते हैं हम। कैश बिजनेस के पास कितना है, एक लाख रुपया, स्टॉक है साठ हज़ार रुपया। इसके बाद अब जो क्रेडिटर है वो बचा हुआ है चालीस हज़ार रुपये का, लोन है कंपनी के ऊपर बीस हज़ार रुपये का, और कैपिटल जो है वो एक लाख का है, एक लाख और बीस हज़ार। तो total liability side, liabilities plus capital side total हो गया आपका, जोड़ोगे तो एक लाख साठ हज़ार, इधर भी एक लाख साठ हज़ार मैच कर रहा है। डी नंबर क्या कहता है, interest due but not paid, interest due but not paid, interest due but not paid rupees, कितना रुपीस है, रुपीस है आपका वन थाउजेंड रुपीस यहाँ पर आपका दिया हुआ है, ठीक है। Interest due but not paid, मतलब इंटरेस्ट को ड्यू कर दिया गया, एक हज़ार रुपये इंटरेस्ट देना है लेकिन अभी तक उसका पेमेंट नहीं किया गया है। क्या होगा, चलिए देखते हैं क्या होगा। Interest due but not paid, ज़रा सा हम इसको इधर घसकाएंगे, जगह कम पड़ जाएगा मेरे पास। देखो, interest due but not paid, business interest paid कर रही है, इंटरेस्ट दे रही है, और इंटरेस्ट देना जो है वो बिजनेस के लिए एक्सपेंस है। लेकिन हम एक्रुअल सिस्टम से अगर देखा जाए तो बिजनेस ने ये जो इंटरेस्ट है बिजनेस के लिए, एक हज़ार रुपये जो इंटरेस्ट है ये बिजनेस के लिए क्या है, एक्सपेंस है, क्योंकि एक्सपेंस जो है बिजनेस पेड कर रही है, इंटरेस्ट पे कर रही है, और ये बिजनेस के लिए एक्सपेंस है। अब आपको हम बताए हैं कि एक्सपेंस से कैपिटल घटता है, तो यहाँ पर हम कैपिटल में माइनस कर देंगे एक हज़ार रुपये। थोड़ा सा और इसको हम समझाएंगे अभी, समझिएगा। माइनस एक हज़ार रुपये कैपिटल से कर दिए हैं। क्या ये इंटरेस्ट दिए हैं, अभी ड्यू है, दे है, मतलब अभी देना है इंटरेस्ट को, अभी दिए नहीं है, बस इसको हम ड्यू की एंट्री पास किए हैं, हम ड्यू किए हैं इंटरेस्ट को।
तो हम कैपिटल से क्यों माइनस कर दिए, क्योंकि दिए तो नहीं है अभी तक। अगर हम दे देते हैं तब तो कैपिटल से माइनस करते हैं, लेकिन हम जो भी अकाउंटिंग मेंटेन कर रहे हैं वो एक्रूअल सिस्टम से करते हैं। एक्रूअल सिस्टम कहता है कि जो भी बिजनेस का एक्सपेंस है, चाहे आपने दिया हो या ना दिया हो, आपको उसको रिकॉर्ड करना है। कोई भी इनकम जो मिला हो या ना मिला हो, जो इस साल का है, वो उसको आपको रिकॉर्ड करना है। तो मैंने आपको बताया था कि एक्रूअल सिस्टम जो है मैचिंग कंसेप्ट पे बेस्ड होता है, ब्ला ब्ला, रहने दो अभी। तो इनकम जो है, ये जो आपका है इंटरेस्ट, ये है आपका एक्सपेंस, दिए हो या ना दिए हो इसको रिकॉर्ड करना है। तो 1000 से कैपिटल माइनस कर देंगे, लेकिन दिए तो नहीं है इसलिए एक लाइबिलिटी है सर पे कि देना है, इसीलिए यहाँ पर हम लिखेंगे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट। आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट मेरा एक तरह से एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस है, दिए तो नहीं है, इसीलिए 1000 रुपया हमको यहाँ पे प्लस करना होगा। लाइबिलिटी 1000 का है, लेकिन एक्सपेंस होने की वजह से हम इसको कैपिटल से भी माइनस किए। दिए हैं नहीं दिए हैं उससे कोई मतलब नहीं है, नहीं दिए हैं, लेकिन आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट हम यहाँ पर प्लस कर दिए। ठीक है, क्यों प्लस कर दिए? क्योंकि एक लाइबिलिटी क्रिएट हो गया है कि देना है, लेकिन एक ही साथ में आपका जो इंटरेस्ट है वो एक्सपेंस भी है, इसलिए कैपिटल से भी हम वहाँ से माइनस कर दिए। ठीक है, और इस ट्रांजेक्शन का बस यही इम्पैक्ट पड़ा ACCOUNTING EQUATION पे कि आउटस्टैंडिंग जो एक्सपेंस है यानी इंटरेस्ट जो है वो प्लस हो गया और कैपिटल 1000 से माइनस हो गया। चलो, इसका आउटसाइड लाइबिलिटीज पर और डिबेंचर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्रेडिटर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, स्टॉक पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा और इस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। न्यू इक्वेशन, कैश कितना है? 1 लाख रुपए कैश है बिजनेस में, स्टॉक है 60,000 रुपया, outside liabilities creditor 40,000, debenture loan 20,000 रुपया, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट 1,000 रुपये और कैपिटल हो गया आप 99,000 रुपीज़ प्लस। ठीक है ना, तो देखो इधर हो गया आपका 99,000 कैपिटल 1,000 रुपया प्लस, तो ये हो गया आपका 1 लाख रुपया बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार और चालीस, एक लाख साठ हज़ार और इधर भी एक लाख साठ हज़ार। ठीक है, तो दोनों साइड आपका मैच कर रहा है। ठीक है, चलिए यहाँ तक हो गया, ट्रांजैक्शन हो गया, इशू हो गया, परचेस हो गया, ऑन क्रेडिट इशू। अच्छा अच्छा अच्छा, इंटरेस्ट के पहले एक और आपका ट्रांजैक्शन था, ट्रांजैक्शन नंबर डी, वो आपका रह गया है, कोई बात नहीं, इसको हम यहाँ पे कवर कर देंगे तो हो जाएगा। चलो डी के पहले आपका, अ, डी नंबर जो है हम ई नंबर कर दिए पहले, कोई बात नहीं। ट्रांजैक्शन नंबर ई आप मान लो, जो डी नंबर है वो उसको यहाँ पे ई नंबर मान लो। क्या है यहाँ पे देखो, अगर छूट गया तो कोई बात नहीं, हालांकि हमको बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में करना चाहिए था, लेकिन हम इसको आगे कर देते हैं रिकॉर्ड। कैसे करेंगे देखिए, sold goods for cash costing कितना है, थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे, आ, सामान बेचा गया है। चलो फटाफट करते हैं। <clears throat> सामान कितना का बेचा गया है, ई नंबर, हालांकि डी है लेकिन इसको आप ई मान के कर लेना। सोल्ड गुड्स फॉर कैश बत्तीस हज़ार, तो सामान कितना है, साठ हज़ार रुपये का है यहाँ पर। हालांकि हमको बिल्कुल सिस्टमेटिक चलना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ बत्तीस हज़ार का सामान हम जो है बेच रहे हैं, ये कॉस्ट है, साठ हज़ार में से बत्तीस हज़ार का सामान बेच रहे हैं तो माइनस कर देंगे थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़। अच्छा, इसको बेच कितना में रहे हैं हम, तो बेच रहे हैं हम इसको चालीस हज़ार रुपये में। सेलिंग प्राइस जो है आपका forty thousand rupees selling price है। तो बताइए प्रॉफिट कितना है, प्रॉफिट जो है बत्तीस हज़ार एक इधर हो गया आठ हज़ार रुपये प्रॉफिट हुआ, ठीक है, कैश में बेच रहे हैं। तो बताइए कैश कितना आया, सामान आपका चला गया बत्तीस हज़ार रुपया, माइनस कर दिए, कैश में बेचा गया है बिल्कुल, तो कैश आया सामने वाले से forty thousand rupees cash receive हो गया और प्रॉफिट हो गया। Profit is the source of additional capital, profit को हम कितना है आठ हज़ार रुपये यहाँ पे प्लस कर देंगे, ठीक है। तो इधर देखोगे आपका प्लस कैश आया चालीस हज़ार और बत्तीस हज़ार रुपये से स्टॉक माइनस कर दिए और आठ हज़ार रुपये जो प्रॉफिट हुआ उसको हम ऐड कर दिए कहाँ पे, कैपिटल में, क्योंकि प्रॉफिट जो है वो कैपिटल को बढ़ाता है, ठीक है ना। तो ये ट्रांजेक्शन आप यहाँ पे लिख लेना, लिख देते हैं sold goods for cash, sold goods for cash, costing कितना है यहाँ लिखा है, costing rupees thirty two thousand और बत्तीस हज़ार रुपये के सामान को बेचा कितना क्या में है, चालीस हज़ार रुपये में बेचा गया है, ठीक है। तो बत्तीस हज़ार से स्टॉक माइनस कैश आया चालीस हज़ार रुपये, प्लस कर देंगे, प्रॉफिट हुआ आठ हज़ार रुपये, कैपिटल में ऐड कर देंगे। इस ट्रांजेक्शन का क्रेडिटर पे कोई असर नहीं पड़ा, लोन यानी डिबेंचर पे कोई असर नहीं पड़ा और आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट पे, एक्सपेंस पे कोई असर नहीं पड़ा। क्या बनता है नया समीकरण, न्यू इक्वेशन। कैश हो गया बिजनेस का प्लस एक लाख चालीस हज़ार रुपया। अब ये जो है आपका हो गया अट्ठाईस हज़ार रुपया, है ना, अट्ठाईस हज़ार रुपये का स्टॉक हो गया और यहाँ पर क्रेडिटर हो गया forty thousand, debenture twenty thousand, outstanding interest एक हज़ार और कैपिटल जो है एक लाख सात हज़ार रुपये बढ़ कर के हो गया।
ठीक है, तो एक लाख चालीस हज़ार और अट्ठाईस हज़ार इधर हो गया, और उधर देखिएगा तो अभी भी आप टोटल ऐड करके देखोगे तो भी आपका क्या होगा, मैच हो जाएगा। कितना हो जा रहा है, चालीस, एक लाख चालीस, एक लाख अड़सठ हज़ार, one lakh sixty eight thousand इधर भी है और one lakh sixty eight thousand आपका उस साइड में भी आएगा। आप ऐड करके देख लो। ठीक है, यहाँ तक तो हो गया। नाउ अब क्या करें, अब लास्ट ट्रांजेक्शन आपका क्या है देखते हैं। एफ नंबर, कमीशन रिसीव्ड, चलो कमीशन रिसीव्ड रुपीस, कितना कमीशन रिसीव्ड हुआ है? कमीशन जो रिसीव हुआ है वो है आपका दो हज़ार रुपया। कमीशन जो है वो बिजनेस के लिए इनकम है और इनकम से कैश भी बढ़ेगा, क्योंकि कमीशन किसमें आएगा, पैसे में आ रहा है, कैश में आ रहा है, कैश बढ़ गया दो हज़ार रुपये, और इनकम से आपका प्रॉफिट भी बढ़ेगा, तो प्रॉफिट, सॉरी कैपिटल भी बढ़ेगा, तो कैपिटल में भी हम दो हज़ार रुपये यहाँ पे प्लस कर देंगे। तो कैश आया, कैश प्लस अल्टीमेटली जो इनकम है वो प्रॉफिट को इंक्रीज, इंक्रीज करता है और प्रॉफिट अल्टीमेटली जाके कैपिटल में ऐड होता है, इसलिए इनकम जो है वो आपका कैपिटल में भी ऐड होगा यहाँ पर। बाकी इसका कोई असर स्टॉक पे नहीं पड़ेगा, क्रेडिटर पे नहीं पड़ेगा, इस ट्रांजेक्शन का कोई इफेक्ट डिबेंचर पे भी नहीं पड़ेगा, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट यानी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस पे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब ये ट्रांजेक्शन आपका हो गया ख़त्म, इसके आगे कोई नहीं है ट्रांजेक्शन, इसलिए हम इसको लिखेंगे फाइनल इक्वेशन। कैश जो है बिजनेस में हो गया one lakh forty two thousand rupees, stock जो है ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़ है आपका। इधर आ जाइएगा तो क्रेडिटर्स है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ प्लस है, डिबेंचर बीस हज़ार रुपये का है, लोन आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट जो है एक हज़ार का है और कैपिटल हो गया एक लाख नौ हज़ार रुपया कैपिटल हो गया। ये आपका कंप्लीट हो गया ACCOUNTING EQUATION. तो इस तरीके से जो है आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। Cash one lakh forty two thousand, stock अट्ठाईस हज़ार का, मतलब दुकान में बिजनेस में अभी अट्ठाईस हज़ार का सामान है जिसको बेचा जा सकता है। चालीस हज़ार रुपये का क्रेडिटर हो गया, बीस हज़ार रुपये का डिबेंचर यानी लोन हो गया, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस यानी आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट जो है एक हज़ार का है और कैपिटल एक लाख नौ हज़ार रुपये का है। ठीक है, बैलेंस शीट जो है हम आपको एक नेक्स्ट जब हम आपको ACCOUNTING EQUATION बताएंगे तो एक छोटा सा हम आपको बैलेंस शीट भी बता देंगे। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, thank you.